अस्सलाम वालेकुम, welcome to another edition of The Practical Way. अच्छा, टुडे जो है वो हम ऑफिशियली स्टार्ट कर रहे हैं विद इलेक्ट्रिसिटी के प्रैक्टिकल्स, ठीक है। And the paper I have chosen is Summer 2007 question paper 31, ठीक है। आसान प्रैक्टिकल है इलेक्ट्रिसिटी का, just to get thing started, थोड़ा सा जो है वो आइडिया हो जाए आप लोगों को कैसे हो रहा है कैसी नहीं होनी चीजें, ठीक है। और मेरे ख्याल से इसके अलावा और उसकी कोई इंट्रो की जरूरत नहीं है। Let's start off with the apparatus. अच्छा, अपैरेटस की हम अगर बात करते हैं तो हमारे पास एक बैटरी दी हुई है हमें, ठीक है। ये बैटरी कैसे बनी हुई है, it is 3 1.5 volt के सेल्स, यानी जो आपके घड़ी वगैरह में लगते हैं, रिमोट्स वगैरह में लगते हैं सेल्स, वही, ठीक है। तो पेंसिल सेल्स 3 1.5 वोल्ट के सेल्स जो है वो हमने सीरीज में कनेक्ट करे हुए हैं। सो 1.5 प्लस 1.5 प्लस 1.5, 4.5 वोल्ट्स की आपकी तकरीबन ये बैटरी होगी। अच्छा, आपकी हो सकता है बैटरी ऐसी ही ना दिखे, ठीक है, it might look some like something else, लेकिन उससे हमारा कोई, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। मेन बात यह है कि उसमें से दो तारें निकल रही होंगी, ठीक है। ज्यादातर बैटरी पैक्स में आपको बैटरी दी भी जाएगी, कुछ भी किया जाएगा, तो उसमें से अगर टू वायर्स निकलने ही है तो ज्यादातर उनको कलर कोड किया जाता है, ठीक है। Universally speaking black is for ground, ठीक है, मतलब नेगेटिव ग्राउंड इसके लिए होता है ब्लैक, और red is for positive voltage. यानी मैं it is safe to assume कि अगर ये 4.5 वोल्ट की बैटरी है तो मोस्ट प्रॉब्ली ये 0 वोल्ट्स होगा, ठीक है। This black wire will be having 0 volts and this red wire will be having 4.5 volts. अच्छा, फॉर एग्जांपल अगर नहीं है, मतलब आपकी बैटरी पैक में वायर्स नहीं दी हुई, इंस्टेड आपको एलिगेटर क्लिप से डायरेक्ट उसमें ही कनेक्शन करनी है, तो उसमें भी कोई मसले की एज सच कोई बात नहीं होगी। मैं आपको दिखा दूंगा कैसे आप वेरीफाई कर सकते हो पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव टर्मिनल क्या है क्या नहीं, अगर कलर कोडिंग नहीं हुई आपको वायर्स ही नहीं दिए हुए सिरे से, वो हम थोड़ा क्लोजअप में वेरीफाई कर लेंगे। But you just need to look at कि भाई बैटरी का पॉजिटिव कहाँ है और नेगेटिव कहाँ है, that's all that is required for the battery, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर की कहानी क्या है एंड सो फोर्थ, वो हमारी कोई जरूरत नहीं होती हमें उसको देखने की। अच्छा, फिर हम बात करते हैं तो we got this chain of resistors, ठीक है। इनकी वैल्यू बच्चों के लिए अननोन रखी हुई है। I know the value because मैंने जो है वो एक्सपेरिमेंट, अ, तैयार करी है before we could start with this, लेकिन ये 11 resistors हैं और सारे रेजिस्टर्स की वैल्यू एक ही है, ठीक है। उसके बाद जो है आपको, अ, एग्जामिनर ने बोला है दो एलिगेटर क्लिप्स प्रोवाइड कर दो, ठीक है। So there are 2 alligator clips, I have kept one extra, um, बस दिखाने के लिए हो सकता है, because the other thing that is mentioned in your, uh, special instruction is give them 7 connecting wires. अब कनेक्टिंग वायर्स से आई डोंट एग्जैक्टली गेट के कनेक्टिंग वायर से क्या मतलब है, लेकिन मुझे जहां तक मेरी समझ में आया सिंपल वायर्स ही होंगी जिससे आपको कनेक्शन करनी होगी। तो I have kept 7 connecting wires but still 1 alligator clip extra, ताकि थोड़ा सा कनेक्शन अगर हमें रोबस्ट करनी हो, जो भी करना हो तो हम उसको देख सकें, ठीक है। मैं ऑल्दो मैं इन्हीं से करूंगा कनेक्शन, उस एलिगेटर क्लिप को इस्तेमाल नहीं करूंगा, जस्ट फॉर डेमो पर्पसेस मैंने रखा हुआ।
अच्छा, फिर एक कंपोनेंट होल्डर दिया हुआ है, ठीक है। हो सकता है आपको ऐसा कंपोनेंट होल्डर नहीं मिले, एक बॉक्स टाइप कोई चीज मिल जाए जिसमें से दो लीडें निकल रही हो, तो बेसिकली दो लीड्स निकल रही होंगी, right. So this is a component holder, और इसका अगर मैं ये अनस्क्रू कर दूं तो इसके दो टर्मिनल है जिसके अक्रॉस तुम कनेक्ट कर सकते हो सिंपली, ठीक है। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर बेसिकली एक रेजिस्टर है, इसकी भी वैल्यू अननोन रखी हुई है, ये रजिस्टर हमारा R2 है, ठीक है। तो हमें जब भी R2 के क्रॉस कनेक्शन करनी होगी तो मैं ये वाली लीड इस्तेमाल करके आराम से कनेक्शंस कर लूंगा, ठीक है। Let's close that back up because आपको नहीं पता होने की जरूरत है कि जो है वो अंदर रजिस्टर कैसा दिखता है कैसे नहीं दिखता। So let's keep that like that. And last thing is I have got a multimeter. Examiner ने बोला हुआ है वोल्ट मीटर एम मीटर अलग अलग दो, लेकिन मेरे ख्याल से प्रैक्टिकल्स में इतनी जो है वो गुंजाइश नहीं होती कि वो जो है वो अलग अलग रखें हर चीज को। तो एक ही मल्टीमीटर इस्तेमाल करके हम जो एग्जामिनर ने बोला हुआ है वोल्ट मीटर देना, एम मीटर देना था, तो मैं आपको आज थोड़ा सा मल्टीमीटर के बारे में सिखा दूंगा कि how do you use that and, uh, फिर हमें इसके अंदर क्या क्या चीजें देखनी होती है, ठीक है। So I think that's all for the apparatus. Now let's start assembling the circuit. अच्छा, नाउ बिफोर वी स्टार्ट हमें जो है वो एक काम करना चाहिए कि हम अपनी बैटरी के पहले पोलैरिटी देख लें, प्लस कहाँ है नेगेटिव कहाँ है, ठीक है। So we going to use the voltmeter for that. अब ज्यादातर तो जैसे मैंने आपको बोला रेड और ब्लैक वाली कोडिंग हुई हुई तो आपको एक देखने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको नहीं दी हुई है रेड और ब्लैक की वायर्स और आपको सीधा सीधा एलिगेटर क्लिप से अपनी बैटरी में कनेक्ट करना है तो भाई कैसे हम नोट करेंगे वो। अच्छा, मल्टीमीटर को इस्तेमाल करने का बेसिक तरीका क्या है कि बेसिकली आपके पास ना ये यहाँ पे पूरा डायल दिया होता है कि आपने जो सेटिंग सिलेक्ट करनी है आप वो सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि अभी जो भी हम प्रैक्टिकल करेंगे इलेक्ट्रिसिटी का, हम हमेशा डीसी वोल्टेज या फिर डीसी करंट में होंगे, यानी ए क्या है एम्पेयर, ठीक है, तो डीसी करंट हो गया है और ये डीसी वोल्टेज, तो हम इन्हीं दो सेटिंग में खेलेंगे और हमें जाने की कहीं जरूरत नहीं है, ठीक है। सो वोल्टेज डीसी है। अब इसमें आपके पास बहुत सारी क्या दी हुई है आपको सेटिंग्स दी हुई है कि भाई तुम्हें 200 मिली वोल्ट्स रिकॉर्ड करना है तो तुम वो कर लो, अच्छा तुम्हें 2 वोल्ट्स रिकॉर्ड करना है तुम उसकी रेंज में कर लो, तुम्हें 20 वोल्ट रिकॉर्ड करना है तुम 20 वोल्ट की रेंज में कर लो, 200 वोल्ट की रेंज में करना है तो वो कर लो। बेसिकली रेंजेस दी हुई होती हैं। अब अगर मैं फॉर एग्जांपल 200 मिली वोल्ट्स की रीडिंग सिलेक्ट करता हूँ तो मैं मैक्सिमम 200 मिली वोल्ट्स रीड कर सकता हूँ इस वाली में। अब एक बात बनती है सर 200 मिली वोल्ट्स तो हम 20 वाली में भी कर सकते हैं क्योंकि 20 में तो आ जाएगा ना 200 मिली वोल्ट्स। मसला यह है you always choose the smallest value जिसमें आपका आ जाए, क्योंकि ना उसकी प्रिसीजन सबसे अच्छी आती है। तो अगर फॉर एग्जाम्पल मेरी बैटरी अभी ये वाली जो है वो 4.5 वोल्ट्स की है, तो मुझे कोई जरूरत नहीं है कि भाई मैं जो हूँ वो 1000 वोल्ट्स वाली सिलेक्ट करूँ, क्योंकि उससे मेरी प्रिसीजन आउट हो जाएगी। तो भाई 4.5 वोल्ट से जस्ट ऊपर वाली जो सेटिंग होगी मल्टीमीटर की, आप वो सिलेक्ट करो। तो मैं वोल्टेज डीसी ले रहा हूं और मैं दो में तो नहीं आने वाला 4.5, तो मैं 20 ले रहा हूं कि भाई 20 वोल्ट में मैं रख के मैं जो हूँ उसको मेजर कर लूंगा कि ये 4.5 वोल्ट कैसे आ रहा है कैसे नहीं आ रहा। दूसरी बात यह रहती है कि प्रोब्स, ब्लैक वाला जो प्रोब होता है वो हमेशा कॉम में ही रहेगा, वो यहां से कभी भी नहीं चेंज होगा, कभी भी नहीं, ठीक है। You are never going to change the COM port. अच्छा, रेड वाला जो होता है वो आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। राइट नाउ अगर आप देखोगे तो you will see that it is in the voltage ohm port, यानी ये जो पोर्ट है ये स्पेसिफिकली इस्तेमाल होगा वोल्ट्स और ओम्स मेजर करने के लिए, ठीक है। करंट मेजर करने के लिए 20 एम्पेयर वाला पोर्ट है, या फिर आपको अगर मिली एम्पेयर में करंट जो है वो मेजर करना है तो वो मिली एम्पेयर वाली सेटिंग है, ठीक है। ज्यादा एम्पेयर, ज्यादा, ज्यादातर मल्टीमीटर्स में मिली एम्पेयर वाला पोर्ट नहीं होता, एक ही पोर्ट होता है करंट का, तो वो आप वहीं पे लगा लेते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपको करंट मेजर करना होता तो आप इधर लगाते हो और फिर मल्टीमीटर सीरीज में जाता। अभी क्योंकि मुझे वोल्टेज मेजर करना है तो मैं वोल्टेज में ही रहने दे रहा हूँ। मैंने अपनी सेटिंग चूज कर ली भाई 20, and now let's try to measure the क्या कहते हैं, अ, अ, दी पोलैरिटी ऑफ दिस। अच्छा, अब मेरे मुताबिक क्या होना चाहिए था कि भाई पॉजिटिव ये है, नेगेटिव ये है। सो लेट्स सी, अब रेड वाली जो प्रोब होगी अगर आप तो आपने सही तरह से कनेक्ट करी तो this is basically the positive side of the multimeter, this is basically the negative side. अब अगर मैं इसको यूं कनेक्ट करता हूँ, ठीक है, सो आई सी, वेट आई कैन इसको इस तरह इस तरह कनेक्ट कर लूँ, तो मैंने कनेक्ट किया तो मेरे पास क्या रीडिंग आ रही है, मेरे पास आ रही है 4 पॉइंट, अभी फ्लक्चुएट हो रही है बिकॉज मेरे हैंड्स फ्लक्चुएट हो रहे हैं फ्रॉम ओवर here, 4.85 कुछ करके आ रही है। अभी देखो रीडिंग आ रही है पॉजिटिव, इसका मतलब है तुमने बिल्कुल सही लगाई है, यही नेगेटिव वाली है और यही पॉजिटिव वाली, ठीक है, दिस इज द पॉजिटिव वाली। अच्छा, लेकिन अगर फॉर एग्जांपल मैं इसको उल्टा कनेक्ट कर देता, यानी यूं कनेक्ट कर देता, तो यू कैन सी, एक सेकेंड, कि अब देखो नेगेटिव 4.88 आ रही है हमारी रीडिंग, तो उसका मतलब क्या हुआ कि अब तुमने उल्टी कर दी है कनेक्शन। तो इस तरीके से तुम आराम से चेक कर सकते हो कि भाई मेरा पॉजिटिव कौन सा है और मेरा नेगेटिव कौन सा है। आपने जस्ट कनेक्ट किया, अगर आपकी पॉजिटिव मारी इसका मतलब आपने रेड वाली जो थी वो पॉजिटिव है और ब्लैक वाली जहां पे आपकी प्रोब कनेक्ट हुई है वो नेगेटिव है, ठीक है। सो वी वेरीफाइड कि इस बैटरी का पॉजिटिव ये है और नेगेटिव ये है। अच्छा, now let's start assembling our circuit, ठीक है। तो हमारे पास जो सर्किट है उसमें ये है कि हमारे पास एक 4.5 वोल्ट की बैटरी है और उसकी जो पॉजिटिव वायर है, यानी जो उसकी पॉजिटिव साइड है, दैट इज कनेक्टिंग टू ये जो हमें चेन ऑफ resistors दी हुई है, इसकी पहली सर्किट डायग्राम ये हुआ है कि भाई ये जो पॉजिटिव वाली वायर है यहाँ पे कनेक्टेड है, राइट ओवर हियर, और जो दूसरी वाली वायर है वो यहाँ से जा रही है आर टू में, ठीक है। So let's first of all make this connection. मैं क्या कर रहा हूँ, मैं जो हूँ वो एक एलिगेटर क्लिप ले रहा हूँ। मैं, मुझे हमेशा अच्छा लगता है कि मैं अपनी वायरिंग को कलर कोड करके रखूं, ठीक है। अगर मैं पॉजिटिव कर रहा हूँ, पॉजिटिव वाली वायरिंग कर रहा हूँ, यानी पॉजिटिव साइड से लेके जा रहा हूँ सारी चीजों को, तो मैं उसके लिए ऐसा एलिगेटर क्लिप चूज करूंगा जो उसके ऊपर रेड क्लिप वो लगे होंगे, रबर, रबर जो भी है, ये होल्ड, ये जो भी व्हाटएवर, ठीक है। इससे फायदा होगा कि मुझे पता होगा कि यार मेरा पॉजिटिव कैसे जा रहा है। अब मुझे इसमें सर्किट में आसानी होगी, where is my positive going, right, और मैं, मैं ब्लैक नेगेटिव इस्तेमाल करूंगा तो मुझे आसानी होगी नेगेटिव ढूंढने के लिए। तो मैं आपको हमेशा ये बोलूंगा। दूसरी बात, कोशिश ये भी किया करो कि भाई जो है वो क्या कहते हैं, uh, always wire up one side first, एक साइड पक्की कर लो फिर दूसरी साइड पर चले जाओ, ठीक है। तो मैंने ये यहाँ पे कनेक्ट कर दिया बैटरी के साथ, and then positive of the battery was over here, ठीक है, रेजिस्टर की इधर वाली टांग के साथ है जिसपे वो दूसरे रेजिस्टर का कनेक्ट हो रहा है, तो मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, ये आ गया पॉइंट एक्स, ठीक है, दिस इज वन कनेक्शन। उसके बाद क्या है, उसके बाद हमें ये वाली जो एंड है we have to connect it to R two, ठीक है। अच्छा, आर टू कहाँ है हमारा, हमारा आर टू ये रहा, हमें खोल के देखने की जरूरत नहीं है आर टू को, because that's not part of the experiment, हमें अंदर से नहीं पता होना चाहिए आर टू कैसा दिख रहा है कैसे नहीं दिख रहा।
ठीक है। So I am going to connect this to over here. So let's do that. I am going to get another alligator clip, ठीक है। दो एलिगेटर क्लिप्स हमें दी हुई थी, अच्छा नहीं बल्कि I might not have to use this. हम एक काम करते हैं, let's just use these connecting wires, ठीक है। अच्छा, कनेक्टिंग वायर्स क्या है, सिंपल वायर्स है, उनको हल्का सा जो है वो छीला हुआ है ताकि आप एंड पे कनेक्शंस कर सको। So what I am doing is I am wrapping this wire around this ताकि मेरी एक जो है वो अच्छी सी कनेक्शन बन जाए यहाँ पे, एंड मैंने यहाँ पे इसको रैप अराउंड कर दिया, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात है कि जो ऐसी कनेक्शंस हो ना जिनको आपको चेंज करना हो बार बार, उसको एलिगेटर क्लिप से किया करो ताकि वो, क्योंकि वो उससे आसान रहता है। और जो फिक्स कनेक्शन है उनको तो मैं ऐसे रैप अराउंड कर सकता हूँ ताकि तुम इनको बाद में चेंज ना कर पाए, ठीक है। और बाकी जो है वो मुझे इसको यहाँ पे कनेक्ट करना है आर टू पे, तो मैं इसको भी यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं इसको ट्विस्ट अराउंड कर रहा हूँ, ठीक है। ट्विस्ट अराउंड कर दो, ट्विस्ट अराउंड हो रहा है, आराम से ट्विस्ट अराउंड कर दो, वरना हल्का सा इसका बोल्ट लूज करके इसके नीचे ही डाल दो वो वायर भी, ठीक है। मैं बोल्ट लूज नहीं कर रहा, मैं ऊपर ही कनेक्शन कर रहा हूँ बिकॉज आई फील लाइक कि वो आ, सही है, इतनी स्टर्डी कनेक्शन है। एंड देन लास्टली हमें क्या करना है, आर टू की दूसरी टांग जो है वो कहाँ जा रही है, वो मेरे बैटरी के वापस से नेगेटिव में जा रही है। So I am going to connect it like this, ठीक है, आसानी से, और मैं इसको यहाँ पे यूं कनेक्ट कर दूँ, ठीक है। So this is my circuit complete. Does not look elegant, लेकिन honestly your circuits are not suppose to look elegant जब आप इस तरीके से कर रहे हो, ठीक है। बट आपने सारी कनेक्शंस कर दी हैं and this is done. Then they are asking you कि भाई वोल्टेज मेजर कर लो जो आर टू के क्रॉस है। So I am going to take my multimeter, ठीक है, उसको जो है वो हम यहाँ पे सेट करते हैं। अच्छा, सो अब जो है वो हमें क्या करना है, वो हमें अपनी वोल्टेज मेजर करना है, ठीक है। So I am going to put my wire over here and put this over here to measure the voltage and you can see it's 3.99, ठीक है। थोड़ी देर कनेक्ट करके रखा करो ताकि एक स्टेबल वोल्टेज तुम्हें जरूर मिल जाए तो तुम रीड ऑफ कर सको। मेरे पास 3.99 आ रहा है, ब्रिलियंट, बिल्कुल स्टेबल है, तो मैं इसी को जो है वो रिकॉर्ड कर लूंगा, मेरे पास 3.99 है। अच्छा, अब हमने अपनी फर्स्ट वैल्यू ले ली है, right. Now they are telling you कि भाई ये जो एन नंबर ऑफ resistors हैं तुम्हारी जो चेन में चल रहे हैं, इनको वेरी करो और अपनी रीडिंग लेते जाओ। अच्छा, अब एक बात ये है कि भाई आपको 11 रजिस्टर दिए गए हैं एंड बेटर ये होगा कि आप बड़े बड़े jumps low, instead of 1 2 3 4 5 6 you take little bit jump big, तो आप 2 4 6 8 10 ले सकते हो, ठीक है, मतलब 1 2 4 6 8 10, या फिर आप 1 3 5 7 9 11, ठीक है, ऑड नंबर्स में चल जाओ तो आपको सारे मिल जाएंगे। तो मैं 1 3 5 7 9 11 में जा रहा हूँ, ठीक है। मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ से इसको हटाना है, ठीक है, एंड लेट्स जो है वो कनेक्ट दिस, ये हो गया 1 2 and let's connect it to 3, ठीक है। तो मैंने 3 में कनेक्ट कर दिया, कुछ भी नहीं करना। उसके बाद सिंपल जो है वो यहाँ पे दोबारा से मल्टीमीटर कनेक्ट करना है और अपनी वैल्यूज लेनी है। दूसरी बात, घबराने की जरूरत नहीं है, 4.5 वोल्ट ज्यादा से ज्यादा, इससे ज्यादा नहीं होगा यहाँ पे वोल्टेज, तो आपको कोई झटका नहीं लगने वाला। You can hold these, you can hold these, आप यहाँ पे हाथ लगा के देख लो, हाथ मल लो, जो भी कर लो, डीसी वोल्टेज है 4.5, आपको उससे कुछ भी नहीं होगा, so don't worry about that. ये आ रहा है 2.94, एन थ्री इज 2.94। अच्छा, then let's make it 5।
So 1, 2, 3, 4, 5, and now once again I can measure the voltage जल्दी से। 2.33, तो N5 पे 2.33 आ रहा है हमारे पास। देन 7 पे चलते हैं, 6 7, I think I believe this is it, गिन लेते हैं फिर भी, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। बहुत आसान प्रैक्टिकल है, जल्दी जल्दी वेरी करके आपने सारी वैल्यूज निकाल लेनी है, 2 मिनट में हो जाएगा। 1.93, एन सेवन पे 1.93 आ रहा है। देन एन नाइन कर लेते हैं, सो दिस इज एन नाइन, ठीक है, यहाँ पे ये एन नाइन आ गया हमारा। जस्ट मेक श्योर आपकी कनेक्शंस कोई फ्लिमजी ना हो जाए और कहीं गलत जगह कनेक्ट भी नहीं हो रही हो। एंड ये 1.65 आ रहा है N nine. And then lastly we have got N eleven, तो हम यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं इसको बिल्कुल एंड में, and let's measure the voltage, and that is 1.44. So N11 is 1.44. Okay ji, so since I've solved a lot of question number ones already, ठीक है, तो मैं इस पे जल्दी से गो थ्रू करूंगा, ठीक है, I'm not going to go over everything in detail, ठीक है। तो the first thing is that I want to tell you guys is भाई इधर यूनिट्स लिखना नहीं भूलना। वी लिखा हुआ है उसका मतलब ये नहीं है कि आप यूनिट्स लिखना भूल जाओगे। बहुत सारे बच्चे इधर वी से कंफ्यूज होके वो वी के यूनिट्स लिखते हैं। वी के यूनिट्स यानी वोल्टेज के यूनिट्स वोल्टेज ही होते हैं, तो आप बड़ा वी ही लिख के आओगे यहाँ पे। तो 3.99 volts was my first reading, whatever it is, you have to write that volt over here. फिर ग्राफ, अ, टेबल के ऊपर बात कर लेते हैं, तो वही सीरियल नंबर की कॉलम है, एन और वी उन्होंने बोला हुआ भाई एन और वी इंक्लूड करना, वी की यूनिट्स वी ही, हाँ ऐसा अजीब सा ही लगेगी तुम्हारी जो ये कॉलम हेडिंग है ये ऐसी अजीब सी लगेगी वी स्लैश वी, लेकिन ये आपने लिखना है, ठीक है। आप सिर्फ वी लिख के आ गए, स्लैश वी नहीं लिख के आए, गलत, ठीक है, ये पूरी आपकी ये गायब हो जाएगी, इसके कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको। अच्छा, और फिर वन अपॉन वी है, वन अपॉन वी के क्या यूनिट्स हो जाएंगे, वी इनवर्स हो जाएगा, राइट, वी की power minus one because voltage नीचे चला गया। अच्छा, since I worked out these values to 3 significant figures, देखो मैंने सारी 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स थी, तो मैंने इधर भी सारी की सारी वैल्यूज ही क्या रखी हैं, मैंने इन सबको भी 3 सिग्निफिकेंट ही रखा है, ठीक है। सो की मेक श्योर ऑफ दैट कि आप वो रखो। अच्छा, फिर बोला है 1 upon V on the Y axis and N on the X axis. अच्छा, अब मैंने अपने स्केल की डिविजन्स कैसे करी है, एन मेरा जा रहा है 1 टू 11, ठीक है, तो मैंने इसको रख लिया 0 टू, अ, क्या कहते हैं 8 बॉक्सेस होते हैं ना, तो 8 इंटू 16, ठीक है, तो 0 टू 16 रख लिया क्योंकि और बाकी स्केल्स ऑकवर्ड होते हैं और उसमें ज्यादा आसानी होगी मुझे, बस हाफ हाफ बॉक्स पे 1 3 5 7 9 11 आराम से प्लॉट हो जाएंगे, ठीक है, और मेरा हाफ ऑफ द बॉक्स भी कवर हो जाएगा। So my axis looks something like this, ठीक है, दो दो के गैप से 0 2 4 6 8 10 12 11 14 16, हाँ कुछ यहाँ का हिस्सा of the graph is not important to us, लेकिन क्योंकि वो थोड़ा सा है, हाफ द ग्राफ से कम है, तो कोई मसले की बात नहीं है, that's perfectly okay. And for Y मैंने क्या किया, वाई के लिए मैंने किया, देखो मुझे नजर आ रहा है ये 0.251 पे है और वो 0.694 पे, राइट। सो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ से 0.2 से चला गया मैं कहाँ पे, आई वेंट टू ए 0.7, ठीक है, क्योंकि आपके पास जो है वो क्या कहते हैं वाई एक्सिस पे 12 बॉक्सेस होते हैं। So basically you can work out the range 0.7 minus 0.2 divide by 12 कि भाई ये क्या आ रहा है। अब मसला ये था, ये कुछ अजीब सा नंबर आ रहा था, मतलब it was not a manageable manageable number और ऑकवर्ड स्केल बन रहा था। तो ऑकवर्ड स्केल को हटाने के लिए मैंने क्या किया, मैंने 12 की जगह 10 से डिवाइड कर दिया ताकि मेरे पास जो है वो क्या आ जाए, मेरे पास ये आ जाए। तो मेरा पर बॉक्स 0.05 मैं लिफ्ट कर रहा हूँ, सो 0.2, 0.25, 0.3 एंड सो एंड सो एंड ठीक है। देन उन्होंने बोला draw the line of best fit, plot the points. तो प्लॉट करना मैं आपको ऑलरेडी सिखा चुका हूं इस दफा, क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी की एक्सपेरिमेंट है तो you get very very accurate जो है वो पॉइंट्स। तो मेरी जो best line of line of best fit है वो सब मेरे पॉइंट में से ऐसी ही गुजर गई, ठीक है, मुझे इसमें और कोई ख्वारी नहीं करनी पड़ी। This passed straight through all of my points. Then they asked you determine the gradient and y intercept. वही तरीका है कि भाई gradient y2 minus y1 और x2 minus x1, ये ध्यान में रखना कि भाई फार अवे पॉइंट्स हो और ऐसे पॉइंट्स हो जो तुम लोगों ने ऑलरेडी इस्तेमाल नहीं किए हुए to plot to your graph, ठीक है, वो ले लिया। और y इंटरसेप्ट भी y equals to mx plus c से निकाल लिया, ऑल्दो आप यहाँ से इधर से भी पढ़ के निकाल सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपने जीरो से स्टार्ट करी अपनी एक्स एक्सिस, तो आप यहाँ पे भी पढ़ सकते हो मेरा y इंटरसेप्ट तकरीबन तकरीबन 0.2 आर, ठीक है। Still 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 I will say यार use this, this is much more better, ठीक है। ये y equals to mx plus c वाला मेथड ही कर लो डायरेक्ट, ठीक है, और कुछ सोचना समझना इसकी कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी फिर आपको। अच्छा, लास्ट थिंग, ग्रेडियंट लिखते हुए मैंने ग्रेडियंट की वैल्यू लिखी है 3 सिग्निफिकेंट तक, ठीक है, क्योंकि मेरी वैल्यूज ऊपर जो थी वो 3 सिग्निफिकेंट थी। एन तो एक इन्फिनिट सिग्निफिकेंस है, ठीक है, तो उसका मतलब 1 का मतलब ये नहीं 1 सिग्निफिकेंट, ये बेसिकली इन्फिनिट है, मतलब 1 इन्फिनिट सिग्निफिकेंट, तुम्हें पता है कि रजिस्टर में और कोई सेकंड ओपिनियन या कोई अनसर्टेनिटी नहीं आती, ठीक है। तो मैंने लिख लिया और मैंने अपने यूनिट्स लिख लिए, वोल्टेज की पावर माइनस वन, वोल्टेज की power minus one. Why is that gradient? Because it's y divide by x, ठीक है। मैं ऊपर शायद बताना भूल गया, एन के कोई यूनिट्स नहीं होंगे, ऑब्वियसली इट्स अ नंबर। तो वन अपॉन वी की क्या यूनिट्स, वी की पावर माइनस वन और एन के नो यूनिट्स, तो वी की power minus one divide by no units is v की power minus one, and y intercept y axis पे जो इंटरसेक्शन हो रही है तो वो भी वी की पावर माइनस, ठीक है। Then we plotted our graph और सब कुछ हो गया था ये। अब जो है हम उसको लीनियराइज कर लेते हैं, अपना फाइनल आंसर निकाल लेते हैं। V and N are related by the equation 1 upon V equals to nR1 over ER2 plus 1 over E, where R1 is the resistance of each of the resistors in the chain and E is the EMF of the battery. Using your answer from C3, determine the values of E and the ratio R1 upon R2. You should include units where appropriate. ठीक है, तो हम इसको लीनियराइज कर लेते हैं। अगर मैं इसको लीनियराइज करने पे जाऊंगा, so 1 upon V equals to N over E, uh, sorry, uh, इसको ऐसे नहीं लिखते, हमने क्या प्लॉट किया है, हमने 1 अपॉन वी प्लॉट किया ऑन द वाई एक्सिस और हमने एक्स एक्सिस पे एन प्लॉट किया, ठीक है। तो मुझे 1 अपॉन वी वाई एक्सिस चाहिए, वो मैंने सेपरेट कर दिया, वो तो अलग हो गया, बाकी मुझे यहाँ से एन सेपरेट करना है, तो मैं R one अपॉन ई आर टू अलग लिख रहा हूं, ठीक है, ये चीज अलग लिख रहा हूं और इसको मल्टीप्लाई कर रहा हूं बाय एन, क्योंकि एन इधर लिखा हुआ है तो उसको अलग कर रहा हूं ताकि मैं इसको एक्स एक्सिस पे अलग कर सकूं, और प्लस वन अपॉन ई, ठीक है। And this will allow me to linearize very very easily. Y equals to ये हो जाएगा एम, ये हो जाएगा एक्स, ठीक है, और जो है ये हो गया प्लस सी। सो देयरफॉर हमारा वाई इंटरसेप्ट जो है वो वन अपॉन ई है और हमारा जो R one upon E R two है वो हमारा ग्रेडियंट है, ठीक है। So one upon E shall equals to Y intercept 0.203, so let's write that down, 0.203, और ई क्या हो जाएगा फिर 1 divide by 0.203। Let's see सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। 1 divide by 0.203, 4.92, 4.93 volts आ रहा है, ठीक है। ऑल्दो हल्का सा ये ऑफ आ रहा है, लेकिन आपको इसके अंदर बहुत ज्यादा कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं है। 4.5 वोल्ट्स के ज्यादा करीब होना चाहिए था ये, लेकिन डोंट वरी, ठीक है। ईएमएफ है, वोल्ट्स में आएगा, वन अपॉन वी को जब दोबारा इन्वर्स करोगे तो वो वही हो जाएगा। सो दिस शैल बी 4.93 वोल्ट्स, ठीक है। डोंट वरी अगर आपकी वैल्यूज परफेक्ट नहीं आ रही हैं तो एक्सपेरिमेंटल अनसर्टेनिटी और एक्सपेरिमेंटल एरर्स में ये चीज लाई करती है। And then we need to find out the ratio R one upon R two. So we know R one upon R two into 1 over E is equals to, right, R1 upon R2 into 1 over E is equals to क्या चीज थी, ग्रेडियंट ना हमारा, ग्रेडियंट, यस। तो ग्रेडियंट हमारा क्या आ रहा है 0.0448, ओके 0.0448। तो हम क्या कर सकते हैं, R1 upon R2 equals to 0.0448 into E कर सकते हैं, राइट। ई की वैल्यू हमें ऑलरेडी मिल चुकी है, सो हम इसको निकाल लेते हैं कि हमारे पास जो भी आ रहा है। So equals to what is this coming out to be, 0.0448 into 4.93, and the value comes out to be a 0.221, ठीक है, 3 सिग्निफिकेंट ही कर रहा हूं, सो 0.221। अच्छा, अब R1 upon R2 के क्या यूनिट्स होंगे, R1 upon R2, R1 भी ओम्स में, R2 भी ओम्स में, तो ओम्स ओम्स कैंसिल हो जाएंगे, राइट। ये भी ओम्स, ये भी ओम्स कैंसिल, कैंसिल हो गए, तो इसके कोई यूनिट्स नहीं होंगे। ये रेशियो है 0.221 लिख के आप इसको खत्म कर दोगे। That's it for this paper, ठीक है। I hope this was a good first practical for electricity. I will inshallah inshallah see you all very soon with some more electricity के प्रैक्टिकल्स.